नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV का खास शो Maharashtra फाइल्स। आपके साथ मैं हूं परवीन शेख। आपको बताएंगे Maharashtra में संघ के सर्वे से अघाड़ी में क्यों मचा है हड़कंप, क्यों सीट शेयरिंग में फिसड्डी साबित हुई कांग्रेस, कैसे Raj Thackeray ने बढ़ाई शिंदे उद्धव की परेशानी, कांग्रेस की क्या है Mumbai डील और Ajit Pawar की लिस्ट से क्यों हुई बगावत। इसके अलावा जानेंगे कौन किसकी बढ़ा रहा है टेंशन। साथ ही आपको इन सभी खबरों से कराएंगे रूबरू। लेकिन तमाम बड़ी खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर डालते हैं Maharashtra की टॉप हेडलाइंस पर। Maharashtra में आ रही है किसकी सरकार, संघ के सर्वे में बड़ा दावा, उड़ी Mahavikas Aghadi की नींद। सीट शेयरिंग में कांग्रेस को लगा तगड़ा झटका, पार्टी नेताओं ने राहुल पर फोड़ा ठीकरा, क्या कांग्रेस में होगी बगावत। Maharashtra की Mahim सीट पर तीनों सेना आमने सामने, Raj Thackeray बढ़ाएंगे शिंदे उद्धव गुट की मुश्किलें। कांग्रेस गठबंधन ने Mumbai में ही कर ली डील, BJP में सीटों पर Delhi तक बैठक का दौर जारी, शिंदे के तेवरों से बड़ी मुश्किलें। Ajit Pawar गुट की लिस्ट आते ही NDA में बगावत, BJP के सीनियर नेता Sunil Shelke ने छोड़ी पार्टी। खबरों में सबसे पहले बात संघ के सर्वे की। चुनाव के लिए नामांकन शुरू हो चुका है। महायुति के सहयोगी दलों ने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। इस बीच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस एक इंटरनल सर्वे सामने आया है, जिसमें महायुति को 160 सीटें मिलने का दावा किया गया है। सर्वे में कहा गया है कि BJP, शिवसेना, एनसीपी का भगवा गठबंधन लोकसभा चुनाव में मिले झटके से उबर चुका है और विधानसभा चुनाव में बड़ी जीत दर्ज करेगा। संघ की तरफ से माहौल जानने के लिए चुनाव से पहले एक आंतरिक सर्वे कराया जाता है और उस सर्वे रिपोर्ट के आधार पर ही BJP की चुनावी रणनीति तय होती है और आबादी को ध्यान में रखकर उम्मीदवारों का चुनाव होता है। अक्टूबर के दूसरे हफ्ते में संघ ने अपने चैनल के जरिए Maharashtra की सभी 288 सीटों पर सर्वे कराया। उस सर्वे के मुताबिक महायुति 160 सीटों पर जीत दर्ज करने की तरफ बढ़ रहा है। सर्वे BJP को 90 से 95 सीटें मिलने की संभावना है और शिंदे की शिवसेना को 40 से 50 सीटें और Ajit Pawar की एनसीपी को 25 से 30 सीटें मिल सकती हैं। ये सर्वे उन मतदाताओं पर केंद्रित था जिन्होंने लोकसभा चुनावों में BJP से असंतुष्ट होकर विपक्षी गठबंधन इंडी को वोट दिया था। बहरहाल अब ये देखना रोचक होगा कि क्या ये सर्वे सही साबित होता है या चुनावी मैदान में कोई नया मोड़ आता है।
खबरों में अब बात कांग्रेस को लगे झटके की। Maharashtra में कांग्रेस को तगड़ा झटका लगा है। सूबे की कुल 288 सीटों में से 255 सीटों पर इंडी गठबंधन के बीच सीट बंटवारे का समझौता किया। इंडी गठबंधन में शामिल कांग्रेस, उद्धव ठाकरे की शिवसेना और शरद पवार की एनसीपी के बीच पिचासी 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 सीटों पर चुनाव लड़ने का फार्मूला बना, लेकिन 33 सीटों पर कोई फैसला नहीं हुआ। इंडी गठबंधन की संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय राउत ने कहा, हम गठबंधन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। हमने अब तक 270 सीटों पर बात कर ली है और पिचासी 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 सीटों के फार्मूले पर सहमति बनी। हम कल अपने अन्य सहयोगियों से बात करेंगे जब बाकी सीटें भी साफ हो जाएंगी। लोकसभा चुनाव नतीजों से उत्साहित कांग्रेस इंडिया गठबंधन में बड़े भाई की भूमिका निभाना चाहती थी, लेकिन उद्धव और शरद पवार के सियासी दांव से सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। हालांकि कांग्रेस ने 105 से 110 सीटों पर चुनाव लड़ने का प्लान बनाया था, लेकिन 100 सीट का आंकड़ा भी पार नहीं कर सकी। 2009 में कांग्रेस ने 170 सीटों पर चुनाव लड़ा था। 2014 में दो सौ सत्तासी सीटों पर किस्मत आजमाई थी और 2019 में कांग्रेस एक सौ सैंतालीस सीटों पर चुनाव उसने लड़ा था। इस तरह से कांग्रेस अपने सियासी इतिहास में सबसे कम सीटों पर इस बार Maharashtra में चुनाव लड़ रही है या कहे अपनी किस्मत आजमा रही है। कांग्रेस अपने सियासी इतिहास में अभी तक सबसे कम सीटों पर चुनावी मैदान में उतरी है। 2024 के लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस को गठबंधन के चलते समझौता करना पड़ा था और फिर से विधानसभा चुनाव में भी क्षेत्रीय दलों के आगे कांग्रेस ने सरेंडर कर दिया। मोदी के केंद्र की राजनीति में दस्तक देने के साथ ही कांग्रेस पूरी तरह से कमजोर हो चुकी है। कांग्रेस के हाथों से देश की ही सत्ता नहीं बल्कि राज्यों से बाहर भी वो होती जा रही है। और खबरों में अब बात Raj Thackeray की। Maharashtra की एक ऐसी सीट जहां प्रदेश की तीनों सेनाओं के बीच कड़ी टक्कर है। दरअसल Mumbai की Mahim सीट पर शिवसेना, शिवसेना यूबीटी और Maharashtra नवनिर्माण सेना आमने सामने है। Mumbai की 36 विधानसभा सीटों में से एक Mahim सीट से Maharashtra के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना ने मौजूदा विधायक सदा सरवनकर को मैदान में उतारा है। वहीं महेश सावंत शिवसेना यूबीटी के उम्मीदवार हैं, जबकि Raj Thackeray ने अपने बेटे अमित ठाकरे को मैदान में उतारा है, जो Mahim सीट से चुनावी शुरुआत कर रहे हैं। अमित ठाकरे परिवार से चुनाव लड़ने वाले तीसरे व्यक्ति होंगे। उनके पिता मनसे के प्रमुख Raj Thackeray ने कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा है। अमित ठाकरे के नाम की घोषणा के साथ ही Mahim विधानसभा क्षेत्र में त्रिकोणीय मुकाबला होगा। संजय राउत ने कहा कि दादर Mahim सीट शिवसेना का गढ़ रही है, इसलिए इस सीट पर चुनाव नहीं लड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। Mahim सीट पर मनसे को सिर्फ एक बार 2009 में जीत मिली।
जब शिवसेना मौजूदा विधायक सदा सरवणकर कांग्रेस में शामिल हो गए थे। इससे मराठी वोट बैंक बढ़ गया और मनसे के नितिन सरदेसाई ने जीत हासिल की। दरअसल इससे पहले 2019 के चुनाव में उद्धव ठाकरे के बेटे और अमित के चचेरे भाई आदित्य ठाकरे ने 2019 के चुनाव में Mahim के पास की वर्ली सीट से जीत दर्ज की थी। सीएम बनने के बाद उद्धव ठाकरे विधान परिषद के जरिए विधानमंडल पहुंचे थे। उस वक्त राज ठाकरे ने 2019 के चुनाव में आदित्य ठाकरे को बिना शर्त समर्थन दिया था। खबरों में आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस गठबंधन के मुकाबले BJP गठबंधन का सीट शेयरिंग Mumbai में नहीं सुलझ पा रहा है। गठबंधन के तीनों ही दल लगातार Delhi दौरे पर हैं। पिछले 20 दिनों में तीन बार Delhi में इसको लेकर बैठक हो चुकी है। तीन अक्टूबर को Amit Shah के साथ एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस के बीच बैठक हुई। इस बैठक में Ajit Pawar शामिल नहीं थे। बैठक में शिवसेना और BJP के बीच उन सीटों को लेकर चर्चा हुई जहां दोनों पार्टियों में तकरार थे। 18 अक्टूबर को Delhi में Amit Shah के घर देवेंद्र फडणवीस, Ajit Pawar और एकनाथ शिंदे के बीच लंबी बैठक हुई और इस बैठक के फौरन बाद BJP ने निन्यानवे उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी। अजीत और शिंदे ने भी सिंबल देना शुरू कर दिया। 23 अक्टूबर को तीसरी बार Delhi में Amit Shah के घर बैठक हुई। बैठक में फडणवीस, शिंदे और अजीत के शामिल होने की खबर है। बैठक में उन सीटों पर चर्चा की गई जिस पर अभी भी पेच फंसा हुआ है। BJP गठबंधन में तीन पेच अभी भी सुलझने बाकी हैं। पहला पेच Ajit Pawar को लेकर है। BJP नहीं चाहती कि Ajit Pawar उन उम्मीदवारों को मैदान में उतारे जिससे पार्टी की किरकिरी हो जाए। मसलन नवाब मलिक और बाबा सिद्दीकी के परिवार पर BJP को ऐतराज है। इसी तरह कुछ दूसरे उम्मीदवारों पर भी BJP वीटो लगा रही है। पार्टी के Mumbai अध्यक्ष ने तो खुलकर कह दिया है कि दाऊद से जुड़े लोगों को NDA में टिकट नहीं मिलेगा। वहीं पवार अपने सिंबल पर अपने लोगों को मैदान में उतारना चाहते हैं। बाबा सिद्दीकी की हत्या हो गई है और नवाब मलिक बेल पर हैं। ऐसे में इन दोनों ही नेताओं के परिवार से टिकट की दावेदारी है। बाबा सिद्दीकी के बेटे खुद विधायक हैं और नवाब मलिक की बेटी सना मलिक चुनाव की तैयारियां कर रही है। दूसरा पेच एकनाथ शिंदे की पार्टी की सीटों को लेकर है। कहा जा रहा है कि शिंदे की पार्टी Mumbai की उन सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है जहां पर पिछली बार शिवसेना मैदान में उतरी थी। हालांकि BJP की कोशिश यहां की कुछ सीटें लेने की भी है। इसी तरह विदर्भ में शिवसेना शिंदे गुट BJP से उन सीटों की मांग कर रही है जहां उद्धव के उम्मीदवार मैदान में हैं। BJP विदर्भ में सीट शेयरिंग नहीं करना चाह रही है। हाल ही में Mumbai की एक बैठक में गृहमंत्री Amit Shah ने त्याग और बलिदान की बात कही थी। Amit Shah ने कहा था कि ज्यादा विधायक होने के बावजूद हमने मुख्यमंत्री की कुर्सी आपको दी, हमारे विधायकों ने त्याग किया, अब आपको भी सोचना चाहिए। इसी तरह एक पेज सीएम कुर्सी को लेकर भी है। Maharashtra में अब तक ये तय नहीं हो पाया कि NDA की सरकार बनती है तो अगली बार मुख्यमंत्री कौन बनेगा। चुनाव तो BJP ज्यादा सीटों पर लड़ रही है, लेकिन पूर्ण बहुमत न मिलने के हालात में मुख्यमंत्री बनाना उसके लिए भी आसान नहीं रहने वाला है। इसलिए अभी भी महायुति में पेच पर पेच फंसे हुए हैं।
खबरों के आखिर में बात Ajit Pawar की। Ajit Pawar के गुट उम्मीदवारों की लिस्ट सामने आई है तो BJP के सीनियर नेता ने पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया। एनसीपी ने पुणे जिले की मावल विधानसभा सीट से मौजूदा विधायक सुनील शेलके के नाम की घोषणा की, जिसके कुछ वक्त बाद BJP नेता और पूर्व राज्य मंत्री बाला भेगड़े ने BJP से अपने इस्तीफे का ऐलान कर दिया। यही नहीं, एनसीपी के प्रदेश उपाध्यक्ष बापू साहेब भेगड़े ने भी बगावत कर दी और कहा कि वो 20 नवंबर को होने वाले Maharashtra विधानसभा चुनाव वो लड़ेंगे। बाला भेगड़े ने बताया कि उन्होंने और उनके समर्थकों ने अपने इस्तीफे की घोषणा कर दी है। उन्होंने ये भी कहा कि वो बापू भेगड़े का समर्थन करेंगे और शेलके को हराने के लिए काम करेंगे। मौजूदा विधायक सुनील शेलके ने साल 2019 में इस सीट से BJP के पूर्व विधायक बाला भेगड़े को हराया था। बाबू भेगड़े ने कहा है कि उन्हें Ajit Pawar के नेतृत्व वाली एनसीपी से टिकट मिलने का भरोसा था, लेकिन वादा पूरा नहीं किया गया। अब सुनील शेलके को महायुति गठबंधन से उम्मीदवारी मिलने के बाद बापू भेगड़े ने बगावत कर दी। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि इस सीट पर एनसीपी शरद पवार गुट किसे टिकट देता है। यहाँ भी मुकाबला दिलचस्प होने वाला है। तो Maharashtra फाइल्स में फिलहाल के लिए इतना ही। आपको हमारे इस वीडियो की खबरें कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।